नमस्कार दोस्तों मैं राजनीतिक लोग हैं वो भी जिले बढ़ाने की बात कर रहे हैं पिछले दिनों राव नर्वीर जो उद्योगन बनाईज्य मंत्री हैं हर्याना में उन्होंने कहा कि परशियमन के बाद ही जिलों की संक्या बढ़ाई जाएगी इस पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ हैं स्तीश महराजी जो हर्याना की राजनीतिके बहुत अच्छे जान कर रहे हैं मेरा साब सब्सक्राइब आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में धन्यवाद नमस्कार मेरा साब पटावदी जो है पटावदी को लेकर जिला बनाने की मांग जो है वो जोर पकड़ती जा रही है राउ नर्वीर पटावदी में थे तो उन्होंने कहा कि परसीमन के बाद जिलों की संक्या बढ़ाई जाएगी मैं चाहता हूँ सबसे पहले तो आप मेरे दर्शकों को हमरे दर्शकों को ये बताएं कि परसीमन क्या होता है और उसके बाद अगर जिले बढ़ सकते हैं तो कितने बढ़ सकते हैं हरयना में कितनी अभी 22 जिले हैं कितनी संक्या हो सकती हैं हमकी देखिए राजनितिक लोग है या अर्याना की आम जनता है वो अर्याना में जिलों की संख्या बढ़ाने की बात कर रही है हर्याना की मंत्री का वह बहुत एक इमपोर्टेंस रखता है कि अपने आप में कि इस मुद्द्ध को उन्होंने कहीं ज्वर्णत रखा है आगे बढ़ाया है तो हर्याना में अगर इस समय बात करें तो हर्याना में नब्वेधान सबाकषचेत्र है जी और दस लोग ता और 2004 का चुना हुआ था रियाना में वो प्रिशिमन के तहत हुआ था यह आलांके उस समय जो लोगसभा के जो अक्षेत्र हैं उनकी संख्या नहीं बढ़ाई गई थी नहीं विजान सब्सक्राइब शेट्र की संख्या बढ़ाई गी थी लेकिन विजान सब्सक्राइब से इसमें विदान सभा की सीटे भी अर्याना में बढ़ेगी और लोकसभा की सीटे भी अर्याना में बढ़ेगी और जिले भी बढ़ सकते हैं और निश्चित रूप से जिले उसके बाद प्रिसिमन के बाद जिलों के संक्या पर बढ़ाने का विचार किया जारा जैसे आज या क सब्सक्राइब करें तो वर्तमान में नब्य विदान सब्सक्राइब हो सकते हैं और इसी प्रकार से लोग सब्सक्राइब अगर बात करें तो फिलाल वर्तमान में दस लोग सब्सक्राइब हो सकते हैं अर्याना का जो अगर बात करें तो च्वारी सब्सक्राइब किलो मेटर अर्याना का लेकिन जनसंख्या काफी है जो ऑन sigui चयाए वजटाएं की बात कि यह बात करें तो उनमें काफी राज्ध्री हुई है और उस बढ़ोत में देखते हो यह बढ़ी से विदान सबाग सेत्र भी बढ़ेंगे और लोक सबाग सेत्र भी बढ़ेंगी तो अब जो जन्चंक्या है कि हम बात करते हैं तो पूर्ण तीन क्रोड के आसपास मुझे लगता है कि आसपास हर्याना की जन्चंक्या है और तक तीन क्रोड के आसपास जन्चंक्या होने का नुमान है तीन क्रोड के आसपास और आज की जन्चंक्या के मांकड़े दे रहे हैं वो विभिन स्त्रोतों से लिए गए हैं तो जन्चंक्या होनी थी वह जन्चंक्या नहीं हो पाई विभिन स्त्रोतों से जानकारी जोटाई ह वो लगबग लगबग उने तीन क्रोड के आसपास एक आंकड़ा बहर सामने आ रहा है कि जन संक्या इतनी हो यह नहीं हो सकती तो अभी अगर मद्दाताओं की अगर बात करें तो जो अभी पीछे चुना हुए है जो उनने मद्दाताओं की संक्या एक करोड नमासी लाख मद दाता हर्याना में थे और इसके साथ जो ही जन संक्या बढ़ेगी निश्ची दूरूप से मत्दाता की संक्या भी बढ़ेगी दोजार शब्वीस तक मत्दाताओं की संक्या और दस लाक दस गयारा लाक और बढ़ जबती है इस परकार सिर्दो क्रोड के असपास मुझे उसमें टोटल जो स्टेट की जो जन संक्या है और जितने उसमें विदान सबाग से बढ़ाई जाने उनके इसाब से डिवाइड करके एवरेज कितना आता है एक मोटा मोटा आकडा यह लिए लिए जाता है कि आगर हमारी जन संक्या तीन करोड होगी तो तीन करोड को 124 से हम डिवाइड करेंगे तो जितना भी आएगा उस हिसाब से पर विदान सबाग सेत्र में एक हो जन संक्या जन संक्या उस विदान सबाग सेत्र में लोग सबाग सेत्र में भी लोग सबाग की जैसे चोदा लोग सबाग सेत्र प्रिशिमन की बात बनने की बात हमने कही है दो मानल लिया जाए बगर तीन किरोड हमारी जन संक्या- दोजाच-बविस में होगी तो जोधा से जोड़ा करने पर जो भी आकल आएगा ना वो जो जन संक्या ओगी वह जन संक्या होगी जन लोग सवाक्श्थ स Rudy में तैय किया जा कितनी जन संख एक लोग जतर में कवर होती है ने विज्ए बनाए जाएंगे यह तुह आपने बता दिया जब्धूर शोब्ड की है पर तो लगादार बढ़ता जा रहा है और इस गंटों को देखते हुए पूरे स्टेट की जो अबादी है वो बढ़ रही है और जैसे गुड़गाउं फृदाबाद की बात की सोनिपत की बात की मुझे लगता है आते हैं और चौधा जिलों में ही काम भी हुए है विदेशी कुझी निवस 14 जिलों के लावर हों में वियारा लेकिन इन ज्यादा तर क्योंके दिली की आसपास हैं जो स्वीधाय है अरकनेक्टिविटी है रेल्वे कनेक्टिवीटी है रोड कनेक्टिविटी बेतर हुई है तो निश्चितरूप्स दिभाव के दबाव है वो तीन और किसी महाइं लगती है तो अबावी के अबादी का दबाव बढ़ेगा और निंटर वादी बड़ी बड़ी है उस अबादी को देखते हुई प्रिविसीमन में जो 14 सिटे जो लोक सबागी होने तो इसे में जो हम बात करते हैं जैसे आपने कहा कि कितने जिले और बढ़ सकते हैं अर्याना में लंबे समय से तीन जिलों की तो विसेश रूप से मांग उठती रही अधार क्या हो सकता उसका उसका परेमिडर्स क्या होगा उसको बनाने के लिए आधार तो जैसे हम ने बात की है कि लगातार अलग अलग अलाकों से अलग अलग जिलों की लोगों ने मांग किए कहीं उनका डिस्टेंस उन्होंने बताया है कहीं अलग दूसरे स्टेट्स की बॉर्डर जो कुछ एक लाकों में लगता है उस पर कहीं कहीं एक लाइंड आउडर और की समस्चा को ठीक करने के लिए वह इस तरह के कई अधार मनें जा सकते हैं कहीं कहीं एक दो आपके लाके ऐसे हैं जहां क्राइम ज्यादा है और जहां जो प्रवासी जो जो लोग आए हैं वहां पर ज्यादा जुरूर्द हो सकती है क्योंकि लाइंड आटर इस प्रकार से अगर बात करते हैं तो कौन-कौन से जिले मुझे लगता तीन या चार से जिले दोजार उनत से पहले अर्याना में पर यह मन के बाद ही के बम किसी भी स्टेट में किसी भी रज्य में घिलों की संक्याद अब्तक नहीं भी बढ़ाई जाता है कि जब तक मुला नहीं हो जाता है क्योंकि जिलों की संख्या बढ़ाने से सब्सक्राइब और विबिन्ट सेत्रों की संख्या बढ़ाने में वो कहीं कहीं आज जो वरत्मान मिस्तिती है वो कहीं कहीं वो सीमाएं वहां कड़े उसमें काम आएंगे प्रिसीमन की संख्या प्रिसीमन का जो तायरा ताय करेंगे प्रिसीमन आयोग के जो लोग है वो पूरे इन सभी तरह क कि विद्न की बात है यह सीमाओं की में और उसके बाद अक्रिवन करने करने के बाद करते हैं थो विजलों की संख्या बढ़ाने पर विचार कर सकती है मैं prevention व्च वल्ल याजसा अपने मैं की दोजारदो में में हो से हैं दोजार चार में चुनाफ हुए थे इपरिसीमन तो ठीक है जाएज़ है परिसीमन अयोग बनाया गया परिसीमन करता है लेकिन उसके बाद लोग सवाक शेत्र या बिदान सवाक शेत्र है उनको बढ़ाने की जरूरत क्यों महसूस हो रही है जैसे मैंने बताया कि जन संक्या गेसाब से जन प्रिसीमन के बाद जो बढ़ाने की जो बात हम निक्या कर लें वो प्रोसेस स्टार्ट होगा और हरियाना में फिलाल जैसे अपने पटोदी की बात की पटोदी की लोग ने वहां पे राव नर्वीजी से पूछा कि पटोदी को जिला बढाया गया तो बनाए जाए तो और बेतर डिवालपंट होगा बतोदी के साथ-चाथ इसमें और जो इसस पकोतरी से ही पहले जो मांगा रहे हैं बबार ली के लोगों की मांगा रहे हैं और ग्रihला के लोगों हांसी और डवाली में एस पी बैट है शुरू हो गई है पुलीस जिनको पुलीस जिला का जा सकता है लेकिन उन लोगों की लगातार यह मांग रही है कि इनको एक जो पूर्ण रूप से जिले का दर्जा दिया जाए और डवाली की अगर हम बात करते हैं तो डवाली जो इस सम से बड़ा जिला हुआ रहना का सिर्सा जिला है और जिर्सा और डवाली का जो डिस्टंस है जो दूरी है वो मुझे लगता शाटपैसएटिव की दूरी है और ऐसे मिह हम लोगों की मांग जाइज भी हो सकते है कि उनका जो जिला एक जड़र के दूरी है वो सबसे ज्यादा है और इस वज़े से वहाँ पर एक और डववाली जिला प्राने का कारण एक और हो सकता है डववाली की सिमाएं डववाली जो सहर है उसके सिमाएं दो स्टेटों से और लगती है जैसे पंजाब से और रजस्तान से लगती है अगर डवाली सेंटेंग दुसरी और पंजाब पड़ता है और गली के इस साइड में जो घर है नहीं और गाउंग में प्रकार से सिर्साडि सिर्साइज का लास्ट गाउं हम कह सकते हैं जो राजस्थान की तरफ है, रास्थान की सीमाँ पर चोटाला गाँ आपर दूरी की बात करते हैं तो लगभग भग, 90 क room так की दूरी नब्जुमेंक्तर की दूरी की दूरी है, बहुत लंबी दूरी एक, जिला में यह कई जा सकती है और चोटाला की आजब्द पास गया वह क तो उनके लिए एक सुईदा भी हो जाती है और इस प्रकार से जो दो जो हमने बात की दो स्टेट की जो सीमा लगती है और कहीं कहीं जो नशा की तसक्री है और अब जो नशा की तसक्री उस में बढ़ रही है नशे का चलन यूओं में बढ़ रहा है वह यह बी एक कारण हो जो दो स्टेट की जो सीमा लगती है और वहां से जो स्मगलिंग नशे की वक्ती है उसको कहीं एक उस पर काबू पाने में एक एड्मिस्टेशन को एक और तर यह मुझे लगता नसे की समस्था पर भी काबूह आ जा सकी और गहें के दवाले की लोगों की मांग जाइज के सकते हैं इसके बाद आसी की बात करते हैं आज सी में भी जिला पूलिस बनाया हुआ हैं सी में भी इस स्ट्रेइंड पर पॉलिस बैठते हैं और आधी अजहार पने आप में बड़ा एक अच्छा कस्वा क्या शीटी सहर बन चुका है और हांसी का जो एरिया अग्रामेंट छेतर है काफी बड़े-बड़े गाउं उसमें आते हैं और इसकी वज़े से पूरी उसमें लाइन डॉर्ट बनाई रखने में पूरे हिसार जिला में आशी को मुझे लगता है बनाया जा सकता है और इसके बाद हम गोहाना की बात करते हैं गोहाना सोनीपत और जीन्द के पीच में हैं जीन्द से भी चाड़े-पंतारे किलोमेटर पड़ता है और से भी लगवागा लगवागा रोत तक और पाणी पत्षे भी इनका से डिस्टंस है तो गोना की लोगों को भी पॉलिटिकल मांग भी वहां से आती रही है चाहे आपके जो जो विदायक बने हैं उनकी तरफ से या पहले भी वहना को जिला बनाने की जो मांग है लगता रखत है और चोथे जिलेगी अगर हम बात करते हैं तो भारतिय जन्ता पार्टी ने जो चुनाव से पहले अपना जो संकलब पत्तर जो जारी किया था उसमें एक कुंडली मानेस्टर कॉलवल आईवे पर जो केमपी है उस पर पांच सहर ड्वलप करने का एक उनोंने पांच उद जो चित्र महां पर बढ़ाई जाने हैं और केमपी की जो लंबाई के अगरम बात करते हैं सोनिपत कुंडली बाडर से और परवल तक 135 किलोमेटर की लंबाई है तो 135 किलोमेटर की बहुत लंबी चोड़ी लंबाई बहुत बड़ा डिस्टेंस हो जाता है लेकिन होने हैं वो उसी आईवे पे जो केमपी पे होने हैं पांच सहरों के अगर जैसे सरकार बार्टी जन्दा बार्टी ने बात की है और जी सरकार बनी है तो निशी दिरूप से पांच साल में इस पर कुछ कुछ काम होगा और महां भी एक जो उस एडमिस्टेशन को देखने के लीए वागे एक सेथर को जो पांच जैर जो एक डिजाइन की जाएंगे पहले उसके बाद स्टेब्स की विए वह सारा देखने के लिए और सारा का सारा के आता है तो उसमें भी कहीं की मुझे लगता है कि कहीं सरकार एक जले की घुसरा वहां पर एक डेव्टिक मेस्टर स से एक पूरे पुरा जिला परसासन और पुलिस परसासन ने उनको कने की ने 10 कर सकते हैं और उसको मोत परना था कि दिए mys वियसे भी करनों विस्ता पर उन्जोर देना पढ़ता है जो फंक्सनरी है उसकी काफी जरूर्द पढ़ेगी मुझे लगता है वहां भी एक डिस्टिक एड़ूपटर का की स्थापना की जा सकती है इस परकार से हम कह सकते हैं तीन से च्यार जिले अर्याना में दो हजार उनतिस से पहले बनाई जा सकते हैं और दो हजार उनतिस में जैसे चुनाव स्थापना की है निश्टित रूफ से जो वर्थमान सरकार है और दिखाएकिई हैं हमने चार जिलो की इस दापना की है और यह बहुत बड़ी एक किसी भी सरकार की होती है और और Tools यस fundamentally 2026 को जैसे ऐसे बीस में किनि最म्रीश को कि सकती है ओर ब्यूआ निक्तिकों से यह होगा और के लिए रोजगार भी बढ़ेंगे युहां के लिए रोजगार भी बढ़ेंगे रोजगार तो उसमें सब्सक्राइब करने के लिए पढ़ेगी और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं कहीं दोजाट सब्सक्राइब की बाद और तिस के फीस में तीन या चार जीलों का उस्ताफित और नए जीले सब्सक्राइब की जा सकते हैं अलागे इस से पहले इस सरकार ने जो बार्टी सित्ता बार्टी की सरकार ने एक दिसमबर दोजार सोड़ा को हर्याना का बाइस में चला चर्की तादरी को खोशित किया था वो पूरा अभी उसमें डॉयलप कर रहा है पूरा फंक्शनिंग प् या चर जिले नहीं बना जकते हैं तो दोस्तों दो हजार चबिस के बाद हर्याना में जो जिले हैं उनकी गिंती में इजाफा होगा बिधान सबा और लोक सबा चुनाब क्शेत्र जो हैं उनकी जो गिंती है वो बढ़ सकती है खेर ये तो आने वाला समय ही बताएगा आप रहे अर्थ परकास्ट टीवी मेरा साथ आप हमारे स्टूडियो है आपका बहुत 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 शुक्त रिया दन्यवाद नमस्कार